देखिए, पर्यावरण दिवस में हम सभी को जागरूक होने की आवश्यकता है।
पेड़ जो है फ्री में दिया जा रहा है, पौधे जो सबको दिया जा रहा है, ये तो ठीक बात है, मगर जहाँ पर बड़े बड़े पेड़ों को काटा जा रहा है उसके लिए क्या कहना चाहिए? इस चौक पर खड़े होने के बाद जो है लोगों का कितना यहाँ पर ध्यान जा रहा है और क्या उनका रिप्लाई आ रहा है?
अगर हम पेड़ नहीं लगा पाएंगे तो हमारा जीवन संभव नहीं है।
कि बोलना पड़ रहा है यहाँ के लोगों को कि पेड़ लगाइए, उनको समझ नहीं आ रहा गर्मी से। नमस्कार, मेरा नाम Manish है और आप kpnews देखना शुरू कर चुके हैं। हम लोग इस वक्त Supela चौक पर मौजूद हैं और आप ये जो पोस्टर देख रहे हैं, हर आंगन एक पेड़, यहाँ पर ये सभी लोग इकट्ठा इसलिए हुए हैं क्योंकि आज पर्यावरण दिवस है और इसके ठीक पीछे कई सारे पौधे हैं और उन पौधों को यहाँ पर फ्री में दिया जा रहा है। क्या कुछ ये आयोजन है, किस विषय पे किया जा रहा है, पर्यावरण दिवस है, मगर क्या विचार है इसके पीछे बताइए।
देखिए, पर्यावरण दिवस में हम सभी को जागरूक होने की आवश्यकता है। आज धरती का तापमान इतना बढ़ रहा है, इसमें हम सभी को चिंता करने की आवश्यकता है। लगभग 52 डिग्री 53 डिग्री टेम्परेचर धरती का पहुंच चुका है। हम सभी इस पटरी के इस पार रहते हैं, वहाँ पे 2-3 डिग्री टेम्परेचर ज़्यादा है सेक्टर की अपेक्षा। हम सभी का दायित्व है कि ये जो जंगल और कंक्रीट के जाल बिछते जा रहे हैं, इसके जगह हम वृक्षारोपण भी करें ताकि पर्यावरण संतुलन होते रहे। हर व्यक्ति अगर 2-3 पेड़ लगा ले तो ये हमारा जो संतुलन है, धरती का तापमान बढ़ रहा है, वो कम होगा।
अच्छा, जिस प्रकार से भारत एक विकसित भारत कहा जा रहा है, भारत कई सारी उन्नतियों की ओर बढ़ रहा है, वहाँ पर भारत के लोगों को बार बार ये पोस्टर दिखा दिखा के कहा जा रहा है कि पेड़ लगाओ। क्या ये आज के समय में उतना वैलिड है कि बोलना पड़ रहा है यहाँ के लोगों को कि पेड़ लगाइए, उनको समझ नहीं आ रहा गर्मी से?
मनुष्य आजकल और अपने काम काज में व्यस्त है, सभी को अपनी रोजी रोटी की व्यस्तता अधिक है, तो हम सभी का दायित्व है कि थोड़ा थोड़ा लोगों को जागरूक करेंगे, अवश्य जागरूक होंगे।
जी जी।
जागरूक करने का विषय है,
अच्छा, आप लोग ये बता रहे थे कि पेड़ जो है फ्री में दिया जा रहा है, पौधे जो सबको दिया जा रहा है, ये तो ठीक बात है, मगर जहाँ पर बड़े बड़े पेड़ों को काटा जा रहा है उसके लिए क्या कहना चाहेंगे?
उसके लिए भी हम लोग अभियान चलाते हैं। कई जगह से हमारे पास शिकायत आती है पेड़ काट रहे हैं, तो उस पेड़ को काटने के लिए हम सामने आते हैं, रुकते हैं, हम प्रशासन में उसके खिलाफ हम लड़ते हैं कि प्रशासन से कहते हैं कि पेड़ को ना काटा जाए, और कई जगह हमने रोका भी है उसको।
जी जी। क्या नाम है आपका?
शारदा गुप्ता।
अच्छा, किस आयोजन के द्वारा इसको किया जा रहा है, किस संगठन?
ये आठ काम के माध्यम से हम कर रहे हैं और हमारे सब साथी यहाँ पे मौजूद हैं।
अच्छा, तो यहाँ पर इस पटरी के इस पार की जो व्यवस्था है, यहाँ पर पेड़ पौधे की कमी बहुत ज़्यादा है, तो
हम उसको संतुलन बनाने के लिए बिल्कुल काम कर रहे हैं और लगभग 3 सालों से कर रहे हैं और हर जगह हम पेड़ लगाने का प्रयास कर रहे हैं।
अच्छा, हाल ही में जो डीएसपी साहब आए हुए थे, उनकी तरफ से क्या सहयोग है, उनकी तरफ से क्या बयान आया?
उनके साथ तरफ से भी सहयोग है, हम सभी को प्रोत्साहित करते रहते हैं और अब इसके पहले भी कार्यक्रम में वो पहुंच चुके हैं, तो उनका मार्गदर्शन हमको मिलता रहता है।
जी जी। अच्छा, इस चौक पर खड़े होने के बाद जो है लोगों का कितना यहाँ पर ध्यान जा रहा है और क्या उनका रिप्लाई आ रहा है यहाँ पर?
लोगों का रुझान है, लोग स्वयं आ रहे हैं और पेड़ की मांग कर रहे हैं।
अच्छा
लोगों को जागृत करने की आवश्यकता है, लोग जागृत होंगे, निरंतर इसमें सुधार होगा।
जी जी, चलिए ठीक है। भैया नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार। दुलारदास साहू।
यहाँ पोस्टर लेके कब से खड़े हैं आप?
जी।
इस पोस्टर को पकड़ के कब से खड़े हैं आप?
अभी करीब 1.5 घंटा हो गया।
इस 1.5 घंटे में कितने लोग हैं जो इस ओर देखे हैं और उनको समझ में आया है कि पेड़ लगाना कितना ज़रूरी है?
बहुत ज़रूरी है साहब, पेड़ लगाना बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है।
हाँ, जब तक हम प्रकृति का प्रदूषण, जो पर्यावरण को बचाने के लिए ये उसको पेड़ का होना बहुत ज़रूरी है।
चलिए
पेड़ के तभी हमें ऑक्सीजन मिल पाएगा, जीवन संभव हो पाएगा। अगर हम पेड़ नहीं लगा पाएंगे तो हमारा जीवन संभव नहीं है। इसलिए वृक्ष को लगाना, उसका पालन पोषण अपने बच्चों से भी ज़्यादा समझ करके या बच्चों के समान समझ करके उसको करना है। जब वो तैयार हो जाएगा तो हमें क्या क्या नहीं देगा, फल देंगे, छाया देंगे, ऑक्सीजन देंगे और पर्यावरण की जो व्यवस्था है उसको संतुलित बना के रखेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, संतुलन होना चाहिए और संतुलन को बनाने में जो है सभी का जो है सहयोग होना चाहिए और अगर सबका सहयोग होगा तभी जो है पर्यावरण दूषित होने से बचेगा। और जिस प्रकार की स्थिति हो गई है वातावरण को देखते हुए, यहाँ के इन्वायरमेंट को देखते हुए, उस पर कंट्रोल आएगा। मैं आपको दिखाता हूँ आगे, यहाँ पर जो तमाम पेड़ रखे हुए हैं आप देख सकते हैं, इन सभी पौधों को फ्री में दिया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि हर आंगन में पेड़ लगाना ज़रूरी है। तो यहाँ पर आइए और फ्री में पेड़ लगाइए और पर्यावरण दिवस को काफ़ी अच्छे से बनाइए और पर्यावरण को दूषित ना हो इसलिए उसकी सुरक्षा के लिए पेड़ ज़रूर लगाइए। KP news को लगातार देखते रहिए, सब्सक्राइब करिए और हाँ, आपको भी पर्यावरण दिवस की खूब सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।